इसी के बारे में सोच रहे हो ना? शिवानी! मैंने आपकी कसम लेकर गल्ती की है माँ माँ को कुछ भी नहीं होना चाहिए माँ, आप मुझसे कितना प्यार करती हो और मैं होगी, मुझे इस प्यार की कदर ही नहीं है आप जो सोच रही है, वो सही है मेरे और शिवानी की जीवन की शुरुवात नहीं हुई है मैंने तुम्हें भरोसा दिलाने के लिए तुम्हारी कसम ले ली लेकिन अब मुझे बहुत डर लग रहा है कि तुम्हें कुछ होना जाए कोई बेटा अपनी मा की जोटी कसम नहीं खाता, लेकिन मैंने खा ले मुझे माफ कर दो मा, मुझे माफ कर दो मधू, क्या हुआ, ऐसे रात को खिड़की के पास क्यों खड़ी हो सुनिए, ऐसा लगा कि यहां तुशू लाया था और वो मुझे खिड़की से देख रहा है ए, वो आधी रात को यहां क्यों आएगा वो घर में सोया होगा नजाने तुम क्या-क्या सोचते हो, सोती हो और फिर नजाने कैसे-कैसे सपने देखती हो सोजाओ, जब देखो तब बेटा-बेटा-बेटा की माला जबते रहती है तुम्हारे पिताजी ने मुझसे कहा कि तुम यहां नहीं हो, मेरा ब्रहम है देखो, मेरा मन नहीं मान रहा था क्या हुआ? कोई बात है क्या बेटा? इतनी रात को तुम यहां कुछ भी नहीं मा, आपको देखने का मन कर रहा था तुम इतने उदास के हो, जरूर कोई बात है, सच बताओ मुझे. मा, कुछ भी नहीं, आप मुझसे कितना प्यार करती हो, मा, मुझे आपकी कसम नहीं कहानी चाहिए थी, मैंने गल्ती कर दी, मुझे माफ कर दीजिए. त्रिशूल, क्या हुआ है, बेटा? मा, मैंने कहा ना, मुझे आपकी याद आ रहे थी, इसलिए देखने आ गया, ठीक है, आप सोजा, ये मैं चलता. त्रिशूल, आखिर इसे क्या हो गया है, इतनी रात को यहां आया है, और उदास में लग रहा है, मतलब, जरूर कुछ हुआ है. जैसे मुझे लग रहा है, जरूर इसकी ग्रस्त जीवन की शुरुवात नहीं हुई है. क्यूं, आखिर क्यूं, अपने इस पागल प्यार को भुलाने से सब ठीक हो सकता है. मुझे सबसे पहले शिवानी को भूलना होगा. आदिशेश अकेले ही खड़ा है. मतलब, जरूर ये शिवानी ने दिये हुए धोके के बारे में सोच रहा होगा. यही सही मौका है. आदिशेश से बात करके, उसके दिल में जगे बनानी होगी. आ, त्रिशूल. आप यहाँ कैसे? यह बात तो मुझे तुम से पूछनी चाहिए, कि तुम यहाँ कैसे? मैं तो जब भी दुखी होती हूँ, आसपास टैलने के लिए निकल जाती हूँ. आप, लेकिन तुम यहाँ कैसे? मेरा भी आपके जैसा है. मैं समझी नहीं. तुम्हारे लिए तो शिवानी है ना? कहां है वो? यहीं है. कहीं दिखाई नहीं दे रही? यहीं है का मतलब मेरे ख्यालों में है. तुम्हें इसी अजीब बातें क्यों कर रहे हूँ? अब ही मेरी परस्थिती ही ऐसी है, बस इसलिए. ऐसा क्या हुआ है? जाने देजे. यह ऐसी बातें क्यों कर रहा है? कल जो शिवानी का नाम भी नहीं सुनना चाहता था. आज उसी के बारे में सोच रहा है. जानना होगा कि आखिर बात क्या है. क्रिशुल, मुझे बताओना क्या बात है? नहीं. आप जानकर भी कुछ नहीं कर पाएंगी. तुम एक बार मुझे अपनी परिशानी बताओ तो सही. शायद मैं तुम्हारी मदद कर सकूँ. जैसा कि आप जानती हैं, मैं शिवानी से बहुत ज्यादा प्यार करता हूँ. मेरा प्यार दिन बदिन बस बढ़ता जा रहा है. थोड़ा भी कम नहीं हो रहा है. पति-पत्नी के बीच प्यार बढ़ना यह बहुत अच्छी बात है, आप यहीं सोच रहे हैं. और प्यार दोनों तरफ से होना चाहिए, तब ही अच्छा लगता है. मतलब? अब मुझे और शिवानी को ही ले रेजे. जतना मैं शिवानी से प्यार करता हूँ, उतना प्यार वो मुझसे नहीं करती. ना जाने क्यों उसे मेरा प्यार नहीं समझाता. तो फिर तुम अब क्या करने की सोच रहे हो? देखिए, भले ही शिवानी मुझसे प्यार ना करती हो, लेकिन मैं सिर्फ उसी से प्यार करूंगा, और उसी के साथ रहूंगा. मेरा निर्नय सही है न? मैं और शिवानी मेट फ़र इचादर हैं. नहीं, नहीं, मैं उन दोनों को एक नहीं होने दूंगी, आदिशेश सिर्फ मेरा है, वो सिर्फ और सिर्फ मेरा है, मैंने तुमसे शिवानी से ज्यादा प्यार किया, ज्यादा परवाह की. तुम्हें उस शिवानी में उससे ज्यादा ऐसा क्या दिखता है? खुफसूर्ती, प्यार, अगिर क्या, क्या दिखता है आदिशेश बताओ? मेरी इस भूलोक में आने की बात, आदिशेश के पीछे पढ़ने वाली बात, शिवानी को पता चलने से पहले, आदिशेश को जल से जल हासिल करके, नाग लोग की महारानी बनना ही होगा! महारानी बनना होगा! शिवानी के साथ यूद करने जाऊंगी, तो उस वक्त रिशूल मेरे सच्चाई के बारे में जान जाएगा! मेरे पास इतनी शक्तियां होते हुए भी, उसका कोई फाइदा नहीं! तो फिर मैं क्या करूँ? किसी और से मदद मांगू? हाँ, मेरे जितने ही शक्तिशाली लोगों से मदद मांगने से, शिवानी का नाश किया जा सकता है, हाँ, कौन है वो? कहां है वो? वो कहां है? एसा कौन है जिसके बारे में सुनते ही, ये सारे साफ यहां से भाग रहे हैं, हाँ, मुझे मेरा जवाब तब करने पर ही प्राप्त होगा, जल से जल तब करना होगा ये कोई भी शिवानी का सामना नहीं कर सकते, किसी और को ढूणना होगा